बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। I hope आप सभी ठीक होंगे। आपको पता होगा जैसे कि हमारी एक सीरीज़ चल रही है ऐसे कंट्रीज़ के बारे में जहाँ पे jobs भी अवेलेबल हैं, work visa भी आप बआसानी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन और यूरोप में भी वो कंट्री मौजूद हैं, लेकिन लोगों को उन कंट्रीज़ का पता नहीं है। तो मेरी कोशिश है कि मैं इस चैनल के थ्रू आपको वो इन्फॉर्मेशन उन कंट्रीज़ की प्रोवाइड करूँ जो कि यूरोप में मौजूद हैं और लोगों को उनका पता ही नहीं है, या जिनको पता है वो जॉब या work visa के लिए वहाँ पर ट्राई कर ही नहीं रहे। तो मेरी कोशिश है मैं आपको ऐसी डिटेल्स दूँ। तो आज की जो वीडियो है इसमें हम कवर करने वाले हैं कोसोवो को। अब ये नाम या तो आप पहली दफ़ा सुन रहे हैं, और अगर आप पहली दफ़ा नहीं सुन रहे तो आपने ये नाम पहले भी सुना होगा, लेकिन आपने डीपली इसकी इसमें jobs, इन डिमांड jobs और work visa के लिए ट्राई नहीं किया होगा। तो आज की वीडियो में ए टू जेड सारी चीज़ें हम कवर करेंगे, वीडियो सारी देखें ताकि सारी चीज़ें आप आसानी समझ सकें। कोसोवो एक european country है और यहाँ लैंग्वेज जो है वो तुर्किश है, सर्बियन है और इंग्लिश चलती है। करेंसी यहाँ पे यूरो है और यहाँ पे ज़्यादातर पॉपुलेशन मुस्लिम की है, मुसलमान ज़्यादा तादाद में है यहाँ पे, और 40 से 35 से 40 परसेंट यहाँ पे फॉरेस्ट है, यानी जंगल, जंगली इलाका है, जंगल यहाँ पे मौजूद है। और ये कंट्री को ज़्यादा दिन नहीं हुई, ये 2008 में इंडिपेंडेंस हुआ था, 2008 में ये मार्ज़ वजूद में आया था। अच्छा, इस कंट्री में फॉरेस्ट के साथ साथ लाइमस्टोन बहुत तादाद में, अब लाइमस्टोन ज़्यादा है, इसका मतलब ये है कि उस लाइमस्टोन को देखने के लिए टूरिस्ट बहुत आते हैं। जहाँ पे टूरिज़्म ज़्यादा हो ऑब्वियसली वहाँ पे जो जॉब सेक्टर है टूरिज़्म से रिलेटेड, हॉस्पिटैलिटी हॉस्पिटैलिटी से रिलेटेड वो काफ़ी अवेलेबल होंगे। तो खैर हम सीधे आते हैं मुद्दे की बात पे। अगर आप फिर भी इस कंट्री की बेसिक इन्फॉर्मेशन डीप जानना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा वेबसाइट का, वहाँ पर देख लीजिएगा। तो हम डायरेक्टली आते हैं work permit और जॉब पे। आप इस कंट्री में जॉब और work permit अपने लिए कैसे हासिल कर सकते हैं। अब अगर आपने work permit लेना है या जॉब लेनी है कोसोवो की, तो आपको ये पता होना चाहिए कि कोसोवो में इन डिमांड jobs कौन सी हैं, वो कौन सी jobs हैं जो वहाँ पे बआसानी आपको मिल जाएगी। तो वो सारी jobs आपकी स्क्रीन पे फ्लैश कर रही हैं। उन jobs में सबसे पहला जो सेक्टर है वो है टेक्सटाइल्स का। टेक्सटाइल जो इंडस्ट्री है उसका सबसे बड़ा सेक्टर है, दूसरा माइनिंग है, तीसरा फिशिंग में यहाँ पे है, चौथा सबसे बड़ा इनका जो सेक्टर है वो है एग्रीकल्चर सेक्टर। काफ़ी बूस्ट है यहाँ पे। जो इसके अलावा है सीमेंट फैक्ट्रीज यहाँ पे बूस्ट करती हैं और मेटल एंड आयरन इंडस्ट्री जो है वो यहाँ पे अवेलेबल हैं। इसके साथ साथ जो इनका एक मेन और बड़ा जो सेक्टर है वो है यहाँ पे हॉस्पिटैलिटी सेक्टर। अब हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में बहुत दफ़ा एक्सप्लेन कर चुका हूँ। हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में आपका होटल्स हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, बार्स हैं, ट्रांसपोर्टेशन है, ये सारी चीज़ें हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में कहलाती हैं, इंक्लूड होती हैं। अब हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में आगे इन होटल बार रेस्टोरेंट्स में भी आगे मैनेजर हैं, कुक हैं, वेटर हैं, डिश वाशर हैं, क्लीनर हैं, सिक्योरिटी गार्ड्स हैं, ड्राइवर्स हैं ट्रांसपोर्टेशन में। तो ये सारी jobs यहाँ पे अवेलेबल हैं, इंक्लूड हैं हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में ही। तो ये एक बहुत अच्छा कंट्री है नो डाउट, लेकिन अब यहाँ पे work permit का प्रोसेस थोड़ा सा दूसरे कंट्रीज़ की जो कंपेयर उन, उन, उनके साथ करें तो ये थोड़ा सा यहाँ पे चेंज है Work Permit का प्रोसेस। अब Work Permit का प्रोसेस तो मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे जॉब हासिल करने के तीन तरीके। पहला तो है visit visa. आप यहाँ पर कोसोवो का visit visa लें, वहाँ पे जाएँ, अपने लिए जॉब ढूंढें और अपने visa को कन्वर्ट करवा लें एम्प्लॉयमेंट visa में। दूसरा जो तरीका है वो है जॉब पोर्टल्स, और जो तीसरा तरीका है वो आपका होता है Recruitment Aagencies के थ्रू। अब तीनों तरीकों को हम थोड़ा सा एक्सप्लेन कर लेते हैं ताकि आप बोरिंग वीडियो ज़्यादा लंबी भी ना हो, बोर भी ना हो और आपका काम भी बन जाए। सबसे पहला जो तरीका है वो है visit visa. आप डिस्क्रिप्शन में जाएं, कोसोवो से रिलेटेड एक वेबसाइट आपको मिलेगी, वहाँ पे जो कोसोवो के visit visa के लिए आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए उनकी लिस्ट है। वो डॉक्यूमेंट्स बना के आप एम्बेसी में या वीएफएस के थ्रू, एम्बेसी अगर नहीं है पाकिस्तान में या इंडिया में या जहाँ से आप अप्लाई कर रहे हैं तो वीएफएस के थ्रू भी आप अप्लाई कर सकते हैं। कोसोवो का visit visa लें और वहाँ पर जाके आप जॉब अपने लिए ढूंढें और एम्प्लॉयमेंट visa में उसे कन्वर्ट कर लें। पहला तरीका तो है ये। सिंपल समझा रहा हूँ यार, क्योंकि काफ़ी दोस्त कहते हैं कि वीडियो आप लंबी बनाते हो, इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि शॉर्ट वीडियो में आपको सारी चीज़ें समझा दूँ। जो दूसरा तरीका है, पहला तो था visit visa, दूसरा है जॉब पोर्टल्स के थ्रू। अब जॉब पोर्टल्स के थ्रू बहुत सी वीडियोस में बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन में जाएँ, आपको जो कोसोवो के जॉब पोर्टल्स हैं वो मिल जाएंगे गवर्नमेंट से अप्रूव्ड। वहाँ पे जाके आप अपनी सीवी, अपनी जो अपनी अपनी ऑक्यूपेशन से रिलेटेड जॉब ढूंढें, जॉब ढूंढ के वहाँ पे सीवी और कवर लेटर अपलोड करें और वहाँ पे अपने लिए जॉब अप्लाई कर लें। अब अप्लाई करने का तरीका ये है कि आप उन जॉब पोर्टल्स पे जो भी जॉब सर्च करेंगे उस जॉब के एंड पे आपको ईमेल मिल जाएगी, उस पर अपनी सीवी कवर लेटर सेंड कर दें, या फिर कंपनी की वेबसाइट होगी वहाँ पे अपनी डिटेल्स दे के अपनी सीवी साथ अटैच करके वहाँ पे अप्लाई कर दें। सिंपल अप्लाई करने का प्रोसेस है। और जो तीसरा तरीका है वो है Recruitment Aagencies. अब कुछ Recruitment Aagencies मैं आपको सजेस्ट कर दूंगा, गारंटी नहीं दे रहा मैं, थर्ड पार्टीज़ की हैं, मैंने जो सिलेक्ट की हैं उनकी जो लिंक्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इसके अलावा आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं। देखें यार, आपको सिर्फ वीडियो बनाने का मकसद है आपको पॉइंट देना, उस पर मज़ीद सर्च करके अपना डिसीज़न लेना ये आप पे आप पे मैटर करता है, आप पे डिपेंड करता है। तो आप खुद भी सर्च किया करें, आप खुद भी Recruitment Aagencies को सर्च कर सकते हैं गूगल पे। तो मैं भी जो जिनके लिंक्स जिनको मैंने सजेस्ट कर रहा हूँ उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। उन रिक्रूटमेंट एजेंसी से राब्ता करें, वो आपसे एक माकूल सी फ़ीस लेती हैं और आपको जो है वो jobs प्रोवाइड कर देती हैं आपके ऑक्यूपेशन से रिलेटेड। याद रखें, एडवांस किसी को पेमेंट ना करें, चाहे Recruitment Aagencies हैं चाहे जॉब पोर्टल्स के थ्रू कर रहे हैं, आप किसी को भी कोई ऑनलाइन पेमेंट ना करें या किसी को भी एडवांस पेमेंट ना दें। ये सारे एम्प्लॉयमेंट visa फ्री होते हैं। आपने जो भी बंदा आपसे एक रुपया भी मांगे समझे वो फ्रॉड है। फ़ीस जो है रिक्रूटमेंट Recruitment Aagencies की वो आपसे बाद में लेंगे, जब आपका काम हो जाएगा, Work Permit मिल जाएगा, उसके बाद आपको आपसे Recruitment Aagencies जो है आपसे फ़ीस चार्ज कर सकती हैं। अब जब आपको Work Permit मिलेगा, मिलेगा उसे भी अप्रूव्ड करवाएं, पहले एम्बेसी से अप्रूव्ड करवाएं या किसी और थर्ड पार्टी से जो ऑथराइज्ड हो उससे अप्रूव्ड करवाएं कि वाकई ये जेन्युइन है, फिर आप फ़ीस पे करें। पैसे बहुत मुश्किल से कमाए जाते हैं यार, इसलिए अपने पैसों की खुद हिफाजत किया करें। सीन कुछ ऐसा है कि अगर आपको जॉब मिल जाती है और आपका जो एम्प्लॉयर है वो आपका इंटरव्यू कर लेता है, आपको पास कर देता है, तो वो फॉरेन मिनिस्ट्री से आपको Work Permit एक अप्रूवल लेके देगा।
उस Work Permit अप्रूवल के साथ आप अपने डॉक्यूमेंट्स अटैच करेंगे, आपका पासपोर्ट, आपकी फ़ोटोज़, आईडी कार्ड और सारी चीज़ें, हेल्थ सर्टिफिकेट है, हेल्थ इंश्योरेंस है, पुलिस सर्टिफिकेट है, करेक्टर सर्टिफिकेट, ये सारी चीज़ें आप लेके कोसोवो के एम्बेसी जाएंगे, चाहे वो दुबई में, फिर आपको जाना पड़ेगा जब आपको वर्क अप्रूवल मिल जाएगी। वहाँ पे जाके आप अपने लिए traveling Visa अप्लाई करेंगे, ठीक है। अब दूसरे कंट्रीज़ की मैंने बताया था कि थोड़ा सा यहाँ पे प्रोसेस चेंज है, आपने जाना है एम्बेसी में, वहाँ पे traveling Visa अप्लाई करना है। उस traveling Visa पे आप जाएंगे कोसोवो और वहाँ पे जाके अपने लिए अप्लाई करेंगे work visa plus residence permit. ये दोनों चीज़ें आपने वहाँ पे जाके traveling Visa पे जाना है और वहाँ पे अप्लाई करनी है। एम्बेसी से आपको work visa नहीं मिलेगा, ये आपको कोसोवो से मिलेगा, एम्बेसी से आपको traveling Visa मिलेगा। तो work visa plus residence permit ये आपको कोसोवो जाके मिलेगा और फिर आप अपनी जॉब पर स्टैंड होके अपने पैसे कमाना शुरू कर देंगे। अब जब आप traveling Visa पे कोसोवो जाएंगे तो जितना भी उस दौरान ख़र्चा होगा वो आपकी जेब से होगा, या फिर कोसोवो पहुंच के work visa plus residence permit apply करते वक्त या मिलते वक्त जितना भी खर्चा होगा वो अपनी आप आपकी अपनी जेब से होगा। ये चीज़ें आपने माइंड में रखनी है। ये प्रोसेस थोड़ा सा चेंज था, तो फिर आप को work visa मिल जाएगा वहाँ पे जाकर और आप इजीली वहाँ पे जॉब करके अच्छी खासी इनकम कर सकते हैं, अर्निंग। और उसके अलावा आप अगर आप, आप आगे जाना चाहें आपका स्टेटस चेंज हो जाएगा, आप किसी अच्छे कंट्री में भी शिफ्ट हो सकते हैं। तो कोसोवो एक ऐसा कंट्री था जहाँ पे ट्राई करने में कोई हर्ज नहीं है, वेल सेटल्ड कंट्री है, लाजमी ट्राई करें। जिन लोगों को नहीं पता वो अभी से बेस्ट ऑप्शन यही है कि जॉब पोर्टल्स के थ्रू अप्लाई कर लें, उसमें आपको कोई रिस्क भी नहीं है, पैसे भी नहीं देने पड़ेंगे। और visit visa वाले भी अप्लाई कर सकते हैं जो अफोर्ड कर सकते हैं। अच्छा यार, एक छोटी सी अनाउंसमेंट है, ये काम आपने लाजमी करना है। हमने क्या किया है, हमने एजेंट माफिया के ख़िलाफ़ एक शॉर्ट फिल्म बनाई है, उसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। मैंने भी उसमें एक छोटा सा रोल किया है। फिल्म में सारा मकसद ये था कि पर्पज़ ये था शॉर्ट फिल्म बनाने का, ताकि आपको पता चल सके कि एजेंट आपको किस तरह लूटते हैं और आपकी जान को कैसे ख़तरा है। तो उस मूवी में दो लोग हैं, मासूम लोग हैं, वो एक एजेंट के पास आते हैं, एजेंट उनको गैर कानूनी कानूनी तरीके से तुर्की भेजता है और फिर वहाँ पे वो कैसे मारे जाते हैं, ये सारी कहानी आप वहाँ पे देख लीजिएगा। शॉर्ट फिल्म हमने बनाई है, मैं भी उसमें शामिल हूँ, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो लाजमी उस चैनल को आपने सब्सक्राइब भी करना है और उस वीडियो को देख के अपनी कमेंट में भी बताना है कि हमें ऐसी कोई नई, ऐसी इसी से रिलेटेड कोई और वीडियो बनानी चाहिए या नहीं। तो ये कुछ डिटेल्स थी, बेसिक थी कोसोवो के बारे में। तो I hope कुछ ना कुछ आपकी क्वेरीज हल हो गई होंगी, या फिर जो सोच के आपने इस वीडियो पे क्लिक किया था वो इन्फॉर्मेशन आपको नहीं मिली, कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। या फिर इस वीडियो को सुनने के बाद फिर भी कोई चीज़ समझ नहीं आई, कमेंट सेक्शन में बताइएगा, कोशिश करूँगा आपकी क्वेरीज को हल करने की। वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही हुई तो लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल पे पहली दफ़ा है तो every visa यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको हम यूरोप एशिया के कंट्री से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन और Jobs प्रोवाइड करते रहते हैं। बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि नई आने वाली इन्फॉर्मेशन और जॉब आप मिस ना कर पाएँ। तो फाइनली यही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए और अपना अपना और अपनी फैमिली का बहुत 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 सारा ख्याल रखिए। take care, ALLAH HAFIZ.